हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। इस वीडियो में लोग देखेंगे Jcert 8 क्लास का मैथ प्रश्नावली पंद्रह दशमलव दो क्लियर है तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। आज हम लोग देखेंगे थ्री नंबर से क्लियर है, बाकी वन एंड टू मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है, आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पर जाकर बाकी वीडियो देख सकते हैं। देखिए थ्री नंबर, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल तथा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें। क्लियर है, तो देखिए बेलन इस तरीके से रहता है। क्लियर है, यहाँ पर जो दिया हुआ है बेलन इस तरीके से रहता है। और देखिए यहाँ पर क्या ज्ञात करना है, एक करना है वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और दूसरा संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। क्लियर है, एक और दो नंबर जब मैं बता रहा था तब अच्छी तरीके से बताया था कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या अंतर होता है। देखिए अगर ऊपर खोखला रहेगा, ऊपर खाली रहेगा और नीचे भी खाली रहेगा, इसको बोलते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। और पूरा भरा हुआ रहेगा, सब तरफ से बंद आकृति रहेगा, तो इसको बोलेंगे संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। क्लियर है, तो देखिए यहाँ पर बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है two pi R H. Clear है, जहां पर पाई का मान बाईस बटे सात हम लोग को रखना पड़ेगा। और अगर कहीं पर ब्रैकेट में क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा पाई का मान तीन दशमलव एक चार, तो वो भी रख सकते हैं। और देखिए आर, यहाँ पर नीचे जो एक वृत्त है, वृत्त का जो त्रिज्या है उसका आर है और एच बेलन का टोटल ऊंचाई है। क्लियर है, तो चलिए बनाते हैं यहाँ पर हम लोग। फिर देखिए नीचे बेलन का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल भी देख लेते हैं, टू पाई आर क्लियर है इंटू आर प्लस एच होता है। तो चलिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग को वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करना है। ए नंबर में देखिए त्रिज्या दिया हुआ है सात सेंटीमीटर और ऊंचाई दिया हुआ है बीस सेंटीमीटर। क्लियर है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग बेलन का वक्र क्षेत्रफल, क्लियर है, बराबर क्या होता है two pi R H. Clear है, इसका हम लोग मान रखेंगे। तो देखिए दो यहाँ पर लिखते हैं, फिर गुना पाई, पाई का मान हम लोग बाईस बटे सात रखेंगे। क्लियर है, बाईस बटे सात गुना आर, आर कितना दिया हुआ है देखिए त्रिज्या दिया हुआ है सात सेंटीमीटर, सात, फिर गुना एच मतलब ऊंचाई दिया हुआ है बीस सेंटीमीटर, बीस। अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे। यहाँ पर देखिए ये सात ये सात कट जाएगा और टोटल सबको गुना कर देते हैं हम लोग। यहाँ पर देखिए दो को बाईस से गुना करेंगे तो बाईस दूनी चौवालीस और चौवालीस को दो से गुना करेंगे तो अट्ठासी हो जाएगा और एक जीरो है इसको लगा देंगे तो यहाँ पर 880 सेंटीमीटर स्क्वायर इतना आ गया हमारा आंसर। क्लियर है, अब चलिए देखते हैं संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। यहाँ पर लिखेंगे बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्लियर है, बराबर फॉर्मूला होता है two pi R into H plus R, clear है। अब वैल्यू रखेंगे टू इंटू पाई का मान होता है बाईस बटे सात इंटू देखिए आर, यहाँ पर त्रिज्या दिया हुआ है सात सेंटीमीटर, सात लिखेंगे, फिर ब्रैकेट यहाँ पर एच है बीस सेंटीमीटर, बीस, फिर प्लस है प्लस आर, फिर देखिए सात सेंटीमीटर, सात। इसको सॉल्व करेंगे अभी हम लोग। देखिए यहाँ पर ये सात और ये सात कट जाएगा, क्लियर है। उसके बाद बाईस दूनी चौवालीस होता है, फिर यहाँ पर गुना है, गुना लगाएंगे, फिर बीस और सात को जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सत्ताईस, क्लियर है। अब इसको सोल्व करते हैं, चौवालीस को सत्ताईस से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक हजार एक सौ अट्ठासी, क्लियर है, एक हजार एक सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये हो गया इसका आंसर संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल का, क्लियर है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आठ सौ अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर और संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल आ गया हमारे पास एक हजार एक सौ अट्ठासी सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। यहाँ पर लोग क्षेत्रफल निकाल रहे हैं इसलिए यहाँ पर स्क्वायर लगाना है, यहाँ पर भी क्षेत्रफल निकाले हैं इसलिए यहाँ पर स्क्वायर लगा है। अब लोग बढ़ते हैं बी नंबर की ओर। बी नंबर का क्वेश्चन देखिए, त्रिज्या है तीन दशमलव पांच मीटर और ऊंचाई है एक दशमलव चार मीटर, क्लियर है। तो हम लिखते हैं यहाँ पर बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two pi R H, clear है। यहाँ पर हम शॉर्ट में लिखे हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल को इस तरीके से, क्लियर है, बराबर। अब देखिए यहाँ पर टू इंटू पाई का मान रखेंगे बाईस बटे सात गुना, उसके बाद देखिए आर, आर कितना दिया हुआ है तीन दशमलव पांच, यहाँ पर लिखेंगे तीन दशमलव पांच, फिर गुना, फिर एच, एच का वैल्यू कितना है एक दशमलव पांच मीटर, एक दशमलव सॉरी एक दशमलव चार, क्लियर है, एक दशमलव चार मीटर। अब इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हम लोग इसको सबसे पहले पॉइंट को हटा लेते हैं, बेटर रहेगा। दो गुना बाईस बटे सात, क्लियर है, फिर गुना, अब देखिए तीन दशमलव पांच है, पॉइंट के बाद एक संख्या है इसीलिए ऊपर पॉइंट को हटाकर यहाँ पर देखिए पॉइंट के बाद एक संख्या है इसलिए एक जीरो लगाएंगे और यहाँ पर एक लिखेंगे तो दस हो जाएगा, गुना, फिर यहाँ पर भी चौदह लिखकर देखिए पॉइंट के बाद एक संख्या है इसलिए एक जीरो नीचे लगा देंगे, क्लियर है। इसको सोल्व करते हैं, सात एक सात, सात पच्चे पैंतीस, क्लियर है। फिर देखिए पांच एक पांच, पांच दूना दस, क्लियर है। फिर देखिए ये दो ये दो कट जाएगा, दो एका दो, फिर दो एका दो, क्लियर है, कट गया पूरा। हमारे पास बच गया है देखिए बाईस और दस, तो ये भी दो से कट जाएगा, दो पच्चे दस, दो एका दो, दो एका दो। ध्यान से देखिएगा इसको आराम से, नहीं तो फिर मिस्टेक हो जाएगा। यहाँ पर बच गया है देखिए हमारे पास ग्यारह गुना चौदह, क्लियर है, ग्यारह गुना चौदह। तो इसको हम लोग डायरेक्ट गुना कर देते हैं, चौदह एका चौदह, हाथ में एक, चौदह एका चौदह और एक पंद्रह, एक सौ चौवन बटे नीचे देखिए पांच है, क्लियर है, एक सौ चौवन बटे पांच। अब इसको हम लोग सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीस दशमलव आठ सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। इसको ध्यान देना है, एक सौ चौवन बटे पांच को भाग देंगे, यहाँ पर एक सौ चौवन को भाग देंगे पांच से तो हमारे पास आ जाएगा तीस दशमलव आठ, क्लियर है। तो इसी को मैंने यहाँ पर शॉर्ट करके लिख दिया है। फिर देखिए बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे अभी हम लोग। बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है two pi R into H plus R, clear है, two pi R into R plus H या एच प्लस आर लिख सकते हैं इसको। यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर लिख दिया था मैं मिस्टेक से, यहाँ पर मीटर स्क्वायर होगा, क्लियर है, यहाँ पर मीटर स्क्वायर होगा क्योंकि यहाँ पर देखिए मीटर में दिया हुआ है क्वेश्चन, दोनों में मीटर है तो यहाँ पर मीटर स्क्वायर होगा। मिस्टेक से मैं सेंटीमीटर बोल दिया था, मीटर होना चाहिए। अब चलिए देखिए यहाँ पर वैल्यू रखते हैं हम लोग, टू इंटू पाई, पाई का वैल्यू है बाईस बटे सात गुना फिर आर, आर का वैल्यू यहाँ पर देखिए कितना दिया हुआ है तीन दशमलव पांच, क्लियर है, तीन दशमलव पांच मीटर। उसके बाद हम लोग ब्रैकेट देकर फिर एच का वैल्यू देखिए एक दशमलव चार मीटर, एक दशमलव चार मीटर जोड़ फिर आर, आर का वैल्यू फिर से देखिए तीन दशमलव पांच, तीन दशमलव पांच मीटर दिया हुआ है। अब इसको हम लोग सोल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए पहले पॉइंट को हटा लेंगे हम लोग, बाईस बटे सात गुना यहाँ पर पैंतीस बटे, देखिए पॉइंट के बाद एक संख्या इसलिए एक जीरो लग जाएगा और एक तो लिखना है नहीं तो फिर जीरो का कोई वैल्यू नहीं रहेगा, इसलिए यहाँ पर हम लोग अब यहाँ पर भी पॉइंट हटा देते हैं या फिर डायरेक्ट जोड़ देते हैं, इसको बेटर रहेगा, प्लस कर देते हैं। तो देखिए पाँच में नौ, पाँच में चार जोड़ेंगे, क्लियर है, पाँच में चार जोड़ेंगे तो हमारे पास नौ आ जाएगा, फिर पॉइंट, फिर यहाँ पर तीन में एक जोड़ेंगे तो चार, तो इस तरह उनचास हो गया, क्लियर है, बराबर। अब इसको हम लोग सोल्व करते हैं, सात एका सात, सात पच्चे पैंतीस, क्लियर है। फिर देखिए दो एका दो, दो पच्चे दस, क्लियर है ना। फिर ये पांच और ये पांच कट जाएगा, बस बचेगा तो बाईस, बाईस गुना, अब यहाँ पर देखिए चार दशमलव नौ है, क्लियर है, दोनों को गुना कर देते हैं हम लोग यहाँ पर, बाईस गुना चार दशमलव नौ, देखिए नौ दुना अठारह, नौ दुना अठारह और एक उन्नीस, चार दुना आठ, चार दुना आठ, यहाँ पर आठ हो गया, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास सत्रह सात, हाथ में एक, यहाँ पर आठ और एक नौ और हाथ में एक था वो दस टोटल, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए टोटल हमारे पास आया है एक हजार अठहत्तर, लेकिन यहाँ पर पॉइंट है, एक संख्या के बाद पॉइंट है तो एक संख्या के बाद पॉइंट लग जाएगा। तो इस तरह आंसर यहाँ पर आ गया एक सौ सात दशमलव आठ, क्लियर है, एक सौ सात दशमलव आठ यहाँ पर लिख देंगे हम लोग एक सौ सात दशमलव आठ मीटर स्क्वायर, क्लियर है, इतना मीटर स्क्वायर होगा। अब देखिए सी नंबर, सी नंबर तो देखिए व्यास दिया हुआ है चौदह सेंटीमीटर और ऊंचाई दिया हुआ है पंद्रह सेंटीमीटर, क्लियर है। यहाँ पर देखिए व्यास दिया हुआ है डी, क्लियर है, और डी का मतलब क्या होता है, देखिए ये एक वृत्त है, अगर ये एक वृत्त है तो यहां से लेकर यहां तक हम लोग व्यास बोलते हैं, और ये वृत्त है, अगर सेंटर से हम लोग बस एक साइड जाएंगे तो इसको बोलते हैं त्रिज्या, क्लियर है। तो यहाँ पर डी बराबर होता है टू आर, क्लियर है, टू आर. तो यहाँ पर हम लोग इसको आर निकालने के लिए लिख सकते हैं डी बाय टू, क्लियर है, डी बाय टू लिख सकते हैं। इसको हम लोग अब सोल्व करते हैं। देखिए डी व्यास का वैल्यू कितना दिया हुआ है चौदह, फिर हम लोग इसको आप नहीं लिखिएगा तो भी चलेगा, direct R is equal to D by two लिखिए, फिर यहाँ पर बटे दो, इसको काट देंगे तो सात, क्लियर है, सात सेंटीमीटर। तो यहाँ पर आर बराबर सात सेंटीमीटर और एच बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, क्लियर है, सात और पंद्रह ये वैल्यू में रखेंगे। तो चलिए लिखते हैं हम लोग यहाँ पर बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two pi R H, clear है। अब देखिए टू इंटू पाई का वैल्यू क्या होता है बाईस बटे सात गुना आर, आर कितना है देखिए सात सेंटीमीटर, सात गुना फिर एच कितना है देखिए पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह। इसको सोल्व करते हैं, सात और सात को काट देते हैं तो हमारे पास बचेगा देखिए बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस गुना पंद्रह, क्लियर है। और देखिए चौवालीस को पंद्रह से गुना करेंगे तो पंद्रह चौके साठ, जीरो हाथ में छह, पंद्रह चौके साठ और छह छियासठ, क्लियर है, छह सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर दिया हुआ है तो यहाँ पर सेंटीमीटर लिखेंगे और यहाँ पर क्षेत्रफल निकालना इसलिए स्क्वायर लिखेंगे, हमारा हो गया आंसर। अब हम लोग संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकालते हैं। बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला होता है इसका two pi R into H plus R. Clear है? अब हम लोग इसका वैल्यू रखते हैं बराबर, देखिए दो गुना पाई का मान होता है बाईस बटे सात गुना आर. आर कितना है यहाँ पर देखिए हम लोग निकाले हैं, आर बराबर सात सेंटीमीटर। क्लियर है? इसको यहाँ पर लिखेंगे आर बराबर सात सेंटीमीटर। फिर देखिए ब्रैकेट है, फिर एच, एच हमारे पास है पंद्रह सेंटीमीटर, फिर प्लस आर फिर से सात सेंटीमीटर। क्लियर है? इसको सोल्व करते हैं, ये सात और ये सात, सात का सात, सात का सात से कैंसिल हो जाएगा। अब ऊपर ऊपर बच गया है, सोल्व करते हैं, बाईस दूनी चौवालीस। क्लियर है? उसके बाद गुना, ब्रैकेट का मतलब गुना होता है इसलिए मैंने गुना लिख दिया है। अब हम इसको जोड़ेंगे, पंद्रह में सात जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा बाईस। क्लियर है? बाईस। अब इसको सोल्व करते हैं, देखिए चौवालीस दूनी अट्ठासी। क्लियर है? चौवालीस दूनी अट्ठासी। उसके बाद फिर से चौवालीस दूनी अट्ठासी और आठ, अट्ठासी और आठ को देखिए यहाँ पर जोड़ेंगे तो हमारे पास आ जाएगा छियानबे। क्लियर है? तो इस तरह छियानबे, तो टोटल हो गया हमारे पास नौ सौ अड़सठ सेंटीमीटर। क्लियर है? और यहाँ पर क्षेत्रफल निकाले इसलिए स्क्वायर लगाएंगे, नौ सौ अड़सठ सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हो गया हमारा आंसर। क्लियर है? देखिए डी नंबर, डी नंबर का क्वेश्चन है आधार की परिधि। क्लियर है? आधार की परिधि देखिए अट्ठासी सेंटीमीटर दिया हुआ है और ऊंचाई दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर। तो हम लोगों को, हम लोग का फॉर्मूला क्या होता है, टू पाई आर एच होता है। क्लियर है ना? टू पाई आर एच। तो यहाँ पर हम लोगों को आर का जरूरत पड़ता है ना कि परिधि का। तो यहाँ पर परिधि दिया हुआ है, तो हम लोग परिधि से आर पहले ज्ञात कर लेंगे, मतलब त्रिज्या ज्ञात कर लेंगे, उसके बाद आगे का मैथ बनाएंगे। तो चलिए लिखते हैं। यहाँ पर देखिए वृत्त की परिधि बराबर फॉर्मूला होता है टू पाई आर. क्लियर है? टू पाई आर. और यहां से हम लोग आर ज्ञात करेंगे। देखिए परिधि दिया हुआ है अट्ठासी सेंटीमीटर, अट्ठासी सेंटीमीटर बराबर इसको लिखते हैं टू इंटू पाई का वैल्यू बाईस बट्टे सात गुना आर हम लोगों को ज्ञात करना है इसलिए आर को आर ही छोड़ देंगे। अब यहां पर देखिए बराबर हम लोग दो को इधर लाएंगे तो यहाँ पर गुना है तो इधर भाग में हो जाएगा, अट्ठासी को इधर लिख लेते हैं बट्टे दो। क्लियर है? फिर देखिए सात, सात यहाँ पर भाग में इधर आकर गुना में हो जाएगा, बराबर का दूसरे साइड आकर। फिर बाईस देखिए आर के साथ गुना में है, गुना में है ना, तो यहाँ पर इधर आकर ये भाग में हो जाएगा बाईस। क्लियर है? तो यहाँ पर हम लोग इसको और एक गुना लगा देते हैं और इसको बड़ा सा बट्टे लगा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सेम चीज है। अब यहाँ पर आर क्लियर है, इसको सोल्व करते हैं। देखिए सोल्व करेंगे तो बाईस का बाईस, बाईस चौके अट्ठासी। क्लियर है? यहाँ पर सात चौके अट्ठाईस और फिर यहाँ पर दो बराबर इधर आर, क्लियर है। अब यहाँ पर आर का वैल्यू निकालेंगे, दो एका दो, फिर दो एका दो, दो चौके आठ, तो चौदह हो गया, क्लियर है। तो इस तरह आर बराबर चौदह सेंटीमीटर, क्लियर है। और देखिए ऊंचाई एच, एच कितना दिया हुआ है यहाँ पर पच्चीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, पच्चीस सेंटीमीटर, क्लियर है। अब हम लोग मैथ आगे बनाते हैं, लिखते हैं यहाँ पर बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, क्लियर है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two pi R H, clear है, टू पाई आर एच बराबर यहाँ पर टू इंटू पाई का वैल्यू होता है बाईस बट्टे सात गुना, यहाँ पर फिर देखिए आर, आर का वैल्यू अभी निकाले हम लोग चौदह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर गुना एच का मान निकाले हैं पच्चीस सेंटीमीटर, क्लियर है, पच्चीस सेंटीमीटर। अब इसको हम लोग सोल्व कर देते हैं, सात एक सात, सात दूना चौदह, क्लियर है। नीचे सब कैंसिल हो गया, कुछ नहीं है नीचे, ऊपर ऊपर का गुना कर देते हैं, आंसर आ जाएगा बाईस दूनी चौवालीस, क्लियर है। फिर गुना देकर पच्चीस दूना पचास, क्लियर है। अब हम लोग चौवालीस को पचास से गुना करेंगे, देखिए पांच चौके बीस, क्लियर है, पांच चौके बीस और दो बाईस, क्लियर है। और यहाँ पर एक जीरो है, जीरो को लगा देंगे तो इस तरह यहाँ पर हो जाएगा बाईस सौ, क्लियर है, या फिर दो हजार दो सौ लिख सकते हैं। सेंटीमीटर है इसलिए सेंटीमीटर लिखेंगे और यहाँ पर क्षेत्रफल निकालें इसलिए स्क्वायर लिखेंगे। तो इस तरह बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल आ गया हमारे पास दो हजार दो सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है आंसर। अब हम लोग निकालते हैं संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फॉर्मूला हम लोग के पास है two pi R into H plus R, clear है, बराबर। फॉर्मूला याद कर लेना आप लोगों को, एग्जाम में बहुत काम आएगा, फॉर्मूला याद नहीं रहेगा तो फिर मैथ नहीं बनेगा। यहाँ पर लिखते हैं दो गुना पाई का मान है बाईस बट्टे सात गुना आर का वैल्यू हम लोग निकाले थे ऊपर, देखिए यहाँ पर आर का वैल्यू चौदह सेंटीमीटर, तो इसको लिखेंगे यहाँ पर नीचे आर की जगह पर चौदह, फिर ब्रैकेट है, फिर एच का वैल्यू हमारे पास है पच्चीस सेंटीमीटर जोड़, यहाँ पर जोड़ है इसलिए जोड़ लगाए, फिर आर का वैल्यू फिर से देखिए चौदह सेंटीमीटर। अब इसको सॉल्व करते हैं, सात एक सात, सात दूना चौदह, क्लियर है। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर बाईस दूनी चौवालीस, चौवालीस दूनी अट्ठासी, डायरेक्ट अट्ठासी हो जाएगा। फिर ब्रैकेट लगाकर इसको प्लस करेंगे हम लोग, देखिए चार में पांच जोड़ेंगे तो नौ आएगा, उसके बाद एक में दो जोड़ेंगे तो तीन, तो इस तरह उनचालीस हो गया। अब देखिए दोनों के बीच में ब्रैकेट है मतलब गुना है, क्लियर है ना, ब्रैकेट मतलब गुना होता है, अट्ठासी गुना उनचालीस। अब इसको हम लोग गुना कर देते हैं। देखिए अट्ठासी को उनचालीस के साथ गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन हजार चार सौ बत्तीस। क्लियर है, इतना सेंटीमीटर। यहाँ पर क्षेत्रफल निकालें इसलिए स्क्वायर लगाएंगे तो तीन हजार चार सौ बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर ये संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल आ गया। क्लियर है, I hope सब समझ में आ गया होगा। कहीं पर दिक्कत हुई होगी तो मुझे कमेंट कर दीजिए। अब लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट ई नंबर। ई नंबर का क्वेश्चन है, देखिए आधार की परिधि। यहाँ पर भी डी नंबर जैसे ही क्वेश्चन है, परिधि दिया हुआ है, परिधि से हम लोगों को त्रिज्या निकालना है। उसके बाद देखिए ऊंचाई दिया हुआ है, तो हम लोग लिखते हैं यहाँ पर देखिए वृत्त की परिधि बराबर टू पाई आर. क्लियर है, बराबर। अब यहाँ पर देखिए वृत्त की परिधि दिया हुआ है एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर और फॉर्मूला है टू पाई आर, तो टू इंटू पाई का वैल्यू होता है टू ट्वेंटी टू बटे सेवन, क्लियर है, बाईस बटे सात। फिर यहाँ पर गुना आर नहीं दिया हुआ है, आर तो निकालना है इसलिए आर को आर छोड़ देंगे। अब बराबर यहाँ पर देखिए हम लोग बाईस दूनी चौवालीस होता है, चौवालीस बटे सात गुना आर, क्लियर है। फिर यहाँ पर एक सौ छिहत्तर। अब देखिए आर को इधर ही रहने देते हैं और ब-, अ, यहाँ पर देखिए सात को हम लोग बराबर का दूसरे साइड ले जाते हैं। यहाँ पर देखिए भाग में है सात, उधर जाकर गुना में हो जाएगा एक सौ छिहत्तर गुना सात। और यहाँ पर देखिए चौवालीस गुना में है तो इधर आकर भाग में हो जाएगा चौवालीस, क्लियर है। इसको सॉल्व करते हैं हम लोग, तो यहाँ पर देखिए दोनों कटेगा, हम लोग काट देते हैं, इधर आर लिख लेते हैं पहले, दो से कटेगा, दो दूना चार, दो दूना चार, फिर दो अट्ठे सोलह, दो अट्ठे सोलह, फिर देखिए बाईस का बाईस, बाईस चौके अट्ठासी, फिर सात चौके अट्ठाईस, क्लियर है अट्ठाईस। तो इस तरह आर बराबर अट्ठाईस सेंटीमीटर हमारे पास आ गया है, क्लियर है। अब देखिए ऊंचाई दिया हुआ है कितना, सोलह सेंटीमीटर, एच बराबर सोलह सेंटीमीटर। तो आर भी आ गया हमारे पास, एच भी आ गया। अब लोग लिखते हैं बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two pi R H, clear है, टू पाई आर एच। अब हम लोग मान रखेंगे यहाँ पर दो गुना पाई का मान होता है बाईस बट्टे सात गुना आर का वैल्यू अभी निकालना, देखिए अट्ठाईस सेंटीमीटर, अट्ठाईस गुना एच है सोलह सेंटीमीटर, सोलह। इसको सॉल्व करते हैं, सात एक सात, सात चौके अट्ठाईस, क्लियर है, नीचे कुछ नहीं, ऊपर ऊपर का गुना कर देते हैं, बाईस दूनी चौवालीस गुना सोलह का पढ़ा चार बार बोलेंगे, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, सोलह चौके चौसठ, सोलह चौके चौसठ होता है, क्लियर है। अब इसको गुना कर देंगे, तो देखिए चौवालीस को अगर चौसठ के साथ गुना करते हैं तो 2816 आ जाता है। क्लियर? 2816। और यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर है इसलिए सेंटीमीटर, और यहाँ पर क्षेत्रफल निकालें इसलिए स्क्वायर लगेगा। तो इस तरह 2816 सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया हमारा वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब हम लोग निकालेंगे संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, देखिए बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर two pi R into H plus R होता है। क्लियर है? दो गुना पाई का मान है बाईस बट्टे सात गुना आर, आर अभी निकाले हम लोग, देखिए ज्ञात किए हैं अट्ठाईस सेंटीमीटर यहाँ पर। क्लियर है? तो इसको आर लिखेंगे अट्ठाईस सेंटीमीटर, अट्ठाईस सेंटीमीटर। फिर ब्रैकेट है, ब्रैकेट लगाकर एच का मान है सोलह, क्लियर है, प्लस फिर आर का मान है अट्ठाईस सेंटीमीटर। इसको सोल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए सात एक सात, सात चौके अट्ठाईस, क्लियर है। और नीचे कुछ नहीं बचा है, ऊपर ऊपर का गुना करके इसके साथ गुना कर देंगे, दोनों का सम के साथ, दोनों का योग के साथ। बाईस दूनी चौवालीस गुना चार, फिर ब्रैकेट, यहाँ पर देखिए दोनों को प्लस करेंगे, सोलह और अट्ठाईस को प्लस करेंगे तो चौवालीस आ जाएगा, क्लियर है। फिर इसको लिखते हैं, देखिए चार चौके सोलह, चार चौके सोलह और एक सत्रह, एक सौ छिहत्तर आ गया। फिर ब्रैकेट का मतलब गुना होता है, फिर यहाँ पर चौवालीस लिख देंगे, क्लियर है। इसको गुना कर देते हैं अब हम लोग। देखिए एक सौ छिहत्तर को चौवालीस के साथ गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सात हजार सात सौ चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। तो इस तरह हमारा वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल आ गया है 2816 और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल सात हजार सात सौ चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। यह हो गया आंसर। अब हम लोग बढ़ते हैं फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन है, चौक के एक डब्बे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्रमशः 16 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर है। डब्बे का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करें, क्लियर है। तो यहाँ पर देखिए बच्चे बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं कि पृष्ठ क्षेत्रफल लिखा हुआ है तो यहाँ पर हम लोग वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करें या फिर संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात करें, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन रहता है। तो देखिए जब तक यहाँ पर वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल ना लिखा जाए आप लोगों को संपूर्ण ही निकालना है, क्लियर है ना। यहाँ पर देखिए पृष्ठ क्षेत्रफल निकालने के लिए कहा गया है तो आप लोगों को संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल ही निकालना है जब तक कि वक्र ना कहा जाए। अगर यहाँ पर वक्र लिखा हुआ रहता तब वक्र निकालना है, लेकिन यहाँ पर पृष्ठ क्षेत्रफल बस निकालने के लिए कहा गया है तो संपूर्ण निकालना है, क्लियर है। तो देखिए यहाँ पर लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई क्रम से दिया हुआ है, तो लंबाई यहाँ पर एल बराबर 16 सेंटीमीटर दिया हुआ है, फिर देखिए आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है हमारा चौड़ाई बी, क्लियर है, आठ सेंटीमीटर। फिर देखिए ऊंचाई एच दिया हुआ है छह सेंटीमीटर, एच बराबर छह सेंटीमीटर, क्लियर है। तो देखिए हम लोग अब निकालेंगे यहाँ पर देखिए चौक का डब्बा, चौक का डब्बा किस शेप का रहता है, इस तरीके से रहता है, घनाभ के शेप का, क्लियर है ना। तो हम लोग यहाँ पर घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखेंगे, घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, देखिए घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है two into L B plus B H plus H L, clear है। इसको याद कर लेना है, यह फॉर्मूला है, जब तक फॉर्मूला याद नहीं रहेगा मैथ बनाना बहुत मुश्किल है। बराबर, अब वैल्यू रखते हैं टू, फिर ब्रैकेट एल, एल का वैल्यू सोलह है इंटू बी का वैल्यू देखिए आठ सेंटीमीटर है, फिर यहाँ पर फिर से प्लस है, उसके बाद देखिए बी का वैल्यू आठ है, फिर एच का वैल्यू यहाँ पर देखिए छह सेंटीमीटर है, क्लियर है, गुना छह सेंटीमीटर, फिर प्लस, फिर देखिए एच का वैल्यू छह सेंटीमीटर है इंटू एल का वैल्यू फिर से सोलह सेंटीमीटर है, सोलह सेंटीमीटर, क्लियर है। अब इसको सोल्व करेंगे, टू ब्रैकेट लगाएंगे, उसके बाद देखिए सोलह का पहाड़ा आठ बार बोलेंगे तो सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, फिर प्लस, फिर छह का पहाड़ा आठ बार बोलेंगे, छह अट्ठे अड़तालीस, फिर प्लस, उसके बाद देखिए सोलह का पहाड़ा छह बार बोलेंगे, सोलह छह छियानवे, क्लियर है, बराबर, फिर दो को लिखेंगे। अब देखिए ब्रैकेट का मतलब गुना होता है, गुना लगा देते हैं, हम सबको हम लोग प्लस करेंगे, क्लियर है। एक सौ अट्ठाईस प्लस अड़तालीस प्लस छियानबे सबको प्लस करेंगे तो आ जाएगा हमारे पास दो सौ बहत्तर, क्लियर है, दो सौ बहत्तर। अब देखिए इसको फिर से हम लोग सोल्व करते हैं, दो सौ बहत्तर को दो से गुना करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा पाँच सौ चवालीस, क्लियर है, पाँच सौ चवालीस। अब यहाँ पर देखिए सब में सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर लिखेंगे, और यहाँ पर हम लोग इस क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, क्लियर है, इसलिए स्क्वायर लिखेंगे। तो इस तरह घनाभ का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पाँच सौ चवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया, यह हमारा आंसर हो गया, क्लियर है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ, अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करें। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.